मेरा सवाल एक चीज के बारे में अच्छा जब लो पढ़ते हैं तो कभी तो एक ही सलाम से तीन की नियत कर लेते हैं मतलब और उसको चेंज कर देते हैं बाद में कि दो सलाम से पढ़ें तो नियत बादने के बाद इस तरह तब्दीर करना क्या यह दुरूस्त है जब आप नमाज शुरू करें उसी वक्ता आप लियत करें कि आप एक रकात मितर पढ़ने जा रहे हैं या तीन रकात मितर पढ़ने जा रहे हैं आपको दरम्यान में चेंज नहीं करना है लिए क्योंकि नमाज में जिस तरह से वो नमाजें जो दो तरह से अदा हो सकती हैं उसमें ये ताइम करना जरूरी है कि आप किस तरह अदा करने जा रहे हैं तो ये ताइम जरूरी है कि अगर नमाज की दो कहित है तो वो कौन सी कहित है जो आप चाहते हैं इसकी ताइम शुरू में जरूरी है अलबता अगर आप मालीजे किसी इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहे हैं और वो इमाम साहब कभी तीन रकात पढ़ाते हैं और कभी एक रकात पढ़ाते हैं और वो बता नहीं रहे हैं आपको उन्होंने नमाज शुरू कर दिया अब आपको पता नहीं है कि वो इमा आपके लिये फकक वित्र की नियक डाब करना ये खरूरी रेकास की जो नियत है वो इमाम की नियत काफी है आप इमाम की इस वह कर रहें लेकिन अगर अगर आप तनहा नमाज कर एक नहिंद ये तन है ये तनवी तैंख परने जा रहे झाल